कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, आप सभी का बहुत स्वागत है prime tv पर और आप देखना शुरू कर चुके हैं Prime Debate. मैं हूं नितिन कुमार। उत्तर प्रदेश का विधानसभा चुनाव है और चुनाव के दौरान आप सबको पता है कि राजनीतिक दलों की तरफ से जो वादे होते हैं उनकी बौछार तेज हो जाती है और वो वादे वो वादे होते हैं जिन पर शायद चार साढ़े चार साल तक ये राजनीतिक जल दल चर्चा भी नहीं करते, लेकिन एकाएक मैनिफेस्टो के जरिए, एकाएक बयानों के जरिए उत्तर प्रदेश की जनता का ख्याल या देश की जनता का ख्याल इन राजनीतिक दलों को सबसे ज्यादा हो जाता है। कुछ ऐसा ही माहौल उत्तर प्रदेश में आजकल बना हुआ है क्योंकि उत्तर प्रदेश का विधानसभा चुनाव है और चुनावों को देखते हुए आए दिन उत्तर प्रदेश के जो प्रमुख राजनीतिक दल हैं, केंद्र के जो प्रमुख राजनीतिक दल हैं, वो लगातार कोशिश और प्रयास ये कर रहे हैं कि जो जनता की समस्याएं हैं उस समस्या का जो प्रमुख नब्ज है उस नब्ज को टटोला जाए और उस समस्या का निवारण कैसे हो सकता है इस पर चर्चा करी जाए। मैं बात कर रहा हूं आज कांग्रेस के मैनिफेस्टो को लेकर के, क्योंकि उत्तर प्रदेश में एक लंबे समय से रोजगार की समस्या रही है। बेरोजगार काफी लंबे समय से सरकार के खिलाफ प्रदर्शन करते रहा है, चाहे उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती मामला हो गया हो या फिर जो युवा लगातार भर्तियों को लेकर तैयारी कर रहा हो और उत्तर प्रदेश में भर्तियां नहीं निकली हैं, वो भी सरकार से काफी नाराज रहा है और विपक्षियों ने इस मुद्दे को काफी बढ़ चढ़कर उठाया है। आज कांग्रेस की तरफ से उनका इलेक्शन मैनिफेस्टो जारी किया गया। प्रियंका गांधी, राहुल गांधी सामने थे और उन्होंने साफ तौर पर कहा कि उत्तर प्रदेश में अगर कांग्रेस की सरकार आ जाएगी तो हमारा ये जो मैनिफेस्टो है, जिसे हम युवाओं का मैनिफेस्टो कह रहे हैं, ये युवाओं की बेहतरी के लिए काम करेगा, युवाओं के रोजगार के लिए काम करेगा। जो बच्चे परीक्षा दे रहे हैं, जो परीक्षा देने जा रहे हैं, उनको किसी भी तरह से कोई भी पैसा नहीं देना पड़ेगा, कोई भी फीस नहीं देनी पड़ेगी, सारी चीजें व्यवस्थित तरीके से होंगी और रोजगार की एक संभावना बेहतर तरीके से उत्तर प्रदेश में बढ़ेगी। प्रियंका गांधी, राहुल गांधी या फिर कांग्रेस के जो उत्तर प्रदेश के लीडर्स हैं, उन्होंने लगातार ये कोशिश की है और लगातार उन्होंने ये बताया है कि उत्तर प्रदेश में जो युवा है उसके सामने सबसे बड़ी समस्या रोजगार को लेकर ही है और हुई भी है। हालांकि प्रदेश सरकार की तरफ से आज सी एम योगी आदित्यनाथ ने बोलते हुए ये कहा, प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह ने बोलते हुए ये कहा कि उत्तर प्रदेश में साफ सुथरी तरीके से पहली बार किसी सरकार में पांच लाख से ज्यादा भर्तियां हुई हैं। पहले के समय में जो भर्तियां होती थी वहां पर एक अलग जिले का, जिसका उन्होंने नाम भी बताया सैफई, सैफई जिले से लोग आते थे, होटलों में रुकते थे और उसके बाद पर्चा दे देते थे, लिस्ट दे देते थे कि इन्हीं इन्हीं लोगों को भर्ती करना है। डीलिंग होती थी और उस डीलिंग के तहत ही भर्तियां उत्तर प्रदेश में हुआ करती थी। ये बात आज कही है उत्तर प्रदेश बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष और सूबे के मुखिया योगी आदित्यनाथ। तो एक तरफ कांग्रेस का मैनिफेस्टो जहां पर उन्होंने कहा कि हम युवाओं को रोजगार से जोड़ेंगे, युवा अगर परीक्षा देने जा रहा है, वो फॉर्म भर रहा है तो उसे किसी प्रकार का कोई भी शुल्क नहीं देना पड़ेगा। और दूसरी तरफ उत्तर प्रदेश की सरकार मौजूदा कह रही है कि हमने जितनी साफ सुथरी तरीके से रोजगार दिया वो कोई भी बीती सरकार नहीं दे सकती थी, ना वो दे पाई है। रोजगार से ही एक और मुद्दा अहम है जिसे मैं जोड़ना चाहूंगा। कल अखिलेश यादव ने समाजवादी पार्टी कार्यालय पर जो कर्मचारी नेता हैं उनके साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करी थी और वो ये जानते हैं कि इन कर्मचारियों की सबसे बड़ी समस्या इस वक्त उत्तर प्रदेश में क्या है। दरअसल ये कर्मचारी एक लंबे समय से प्रदेश सरकार के खिलाफ प्रदर्शन में थे और ये कह रहे थे कि जो पुरानी पेंशन बहाली है उस पर एक बार सरकार विचार विमर्श करे, पुरानी पेंशन पर सरकार विचार विमर्श करे और पेंशन को बहाल किया जाए। जो पुरानी व्यवस्था थी सरकार ने उसे बंद कर दिया था और उसी नब्ज को अखिलेश यादव ने टटोला और फिर उसके इलाज के लिए उन्होंने ये बोल दिया कि सरकार आते ही हम पुरानी पेंशन व्यवस्था को फिर से उत्तर प्रदेश में बहाल कर देंगे। इसके साथ ही अखिलेश यादव ने यह भी कहा कि तीन सौ यूनिट बिजली भी दी जाएगी। हालांकि आम आदमी पार्टी की तरफ से भी ये बात कही जा रही है कि हम तीन सौ यूनिट बिजली जो है वो जनता तक पहुंचाएंगे, घर घर तक पहुंचाएंगे। समाजवादी पार्टी ने उसका रजिस्ट्रेशन भी शुरू कर दिया है कि पर्चा भरो और मुफ्त बिजली पाओ। आम आदमी पार्टी भी कह रही है कि सब बेहतर हो जाएगा क्योंकि हमने दिल्ली में कर दिखाया तो हम उत्तर प्रदेश में भी कर सकते हैं। लेकिन सवाल यहां पर यह है कि ये जो मुफ्त बिजली वाला मामला है या फिर ये जो पेंशन बहाली वाला मामला है, इस पे अगर विचार किया जाए तो ये सरकार के लिए काफी बड़ा बजट भी उसके सर पर रख देगा। ये बजट कैसे आएगा, कहां से आएगा? अगर तीन सौ यूनिट बिजली हर व्यक्ति के घर को दी जाए या फिर पुरानी पेंशन व्यवस्था को बहाल किया जाए या फिर परीक्षाओं के दौरान जो पैसे लिए जाते हैं फॉर्म के नाम पर, आने जाने के नाम पर, उन पैसों से कहीं ना कहीं व्यवस्थाओं को दुरुस्त करने की कोशिश सरकार की तरफ से रहती है। लेकिन जब एकाएक इन सारी चीजों को मुफ्त कर दिया जाएगा तो वो जो भार है वो भार कहां जाएगा, किसके ऊपर जाएगा? क्या वो भार किसी और रास्ते से निकाला जाएगा या फिर इन विपक्षी दलों ने सरकार में आने के बाद उसको लेकर के भी कोई रोड मैप तैयार किया है? इन्हीं सब विषयों पर आज हम चर्चा करेंगे। इसके अलावा भी कई सारे मुद्दे हैं, जैसे आम आदमी पार्टी ने भी आज प्रत्याशियों की तरफ से सूचियां जारी की गई हैं। उन्होंने कहा है कि हम सबसे ज्यादा प्रत्याशियों की सूची जारी करने वाली सबसे पहली पार्टी है। अभी तक हमने दो सौ पांच प्रत्याशियों की सूची जो है वो जारी कर दी है। और एक खास बात उन्होंने ये बताई है कि जो प्रत्याशियों की सूची जारी की गई है उसमें सब पढ़े लिखे हैं, कोई पूर्व आई ए एस है, कोई पोस्ट ग्रेजुएट है, कोई ग्रेजुएट है, कोई डॉक्टरी पढ़ के आया है, मतलब सब पढ़े लिखे लोगों को हमने टिकट दिया है, हमने छांटबीन के टिकट दिया है, कोई आपराधिक मुकदमा नहीं है। और पूरा विचार विमर्श करने के बाद हम पार्टी का मैनिफेस्टो भी तैयार कर रहे हैं जो जनता को समर्पित होगा। कांग्रेस के मैनिफेस्टो पर बोलते हुए संजय सिंह ने कहा है कि हमारा मैनिफेस्टो जो है वो युवाओं के लिए नहीं है, हमारा मैनिफेस्टो उत्तर प्रदेश की जनता के लिए होगा। हम किसी एक वर्ग को इसमें तवज्जो नहीं दे रहे हैं, हम उत्तर प्रदेश की जनता को तवज्जो दे रहे हैं, ये उन्होंने कहा है। हालांकि कैंडिडेट की लिस्ट के बारे में मैं इसीलिए कह रहा था क्योंकि आजकल लिस्ट को लेकर काफी बवाल मचा हुआ है। समाजवादी पार्टी की तरफ से कुछ ऐसे प्रमुख नामों को लिस्ट में जगह दे दी गई थी जिनके ऊपर आपराधिक मुकदमे थे, उनकी गिरफ्तारी भी हो गई और उसके बाद मौजूदा सत्ता दल ने इस पर काफी कुछ कटाक्ष किया, कहा कि पहले नाम से लेकर आखिरी नाम तक, पहला नाम जेल में है और आखिरी नाम बेल पे है, ऐसी लिस्टें जो है वो समाजवादी पार्टी की तरफ से जारी की जा रही हैं। तो एक तरफ उत्तर प्रदेश में वादों का दौर चल रहा है, कहा जा रहा है कि सरकार में आने के बाद ये करेंगे वो करेंगे, सब बेहतर कर देंगे, और दूसरी तरफ एक दूसरे की कमियां गिनाने का भी जो प्रयास है वो लगातार बदस्तूर उत्तर प्रदेश में जारी है, क्योंकि उत्तर प्रदेश का चुनाव है और ये चुनाव बहुत अहम होता है। तो आज हम इन्हीं सब मुद्दों पर चर्चा करने वाले हैं। बहुत ही बेहतर डिबेट आज की होगी, अच्छी डिबेट होगी, जरूर देखिएगा। पहले कुछ बयान सुनिए और उसके बाद इस चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। कुछ टेक्निकल फॉल्ट की वजह से हमारे पास वो बयान नहीं है, हम उस बयान को थोड़ी देर में आपको सुनाएंगे सुनवाएंगे। उसके पहले मैं इस डिबेट को शुरू करता हूं और मेहमानों को जोड़ता हूं। कृपया मेहमानों को स्क्रीन पर लाया जाए। चेयर डाउन कराइए इनकी।
सबसे बड़ी समस्या भर्ती की ही है उत्तर प्रदेश में। जहां जहां हम गए हैं, जिन नौजवानों से बात की है, उनकी पीड़ा बाहर आई है। उन्होंने वो दुखी हैं, त्रस्त हैं, क्वालिफाइड हैं, नौकरियां नहीं मिलती, बड़ी बड़ी घोषणाएं होती हैं, रोजगार नहीं दिए जाते। कोई कहता है पच्चीस लाख नौकरियां दिलवाएंगे, कोई कहता है बीस लाख, लेकिन उनको कभी ये नहीं समझाया जाता कि ये कैसे होगा, किस तरह से ये रोजगार आपके लिए बनाए जाएंगे। हमारा ये प्रयास रहा है कि जो नौजवानों की समस्याएं हैं वो सब इसी भर्ती विधान में उनको सुलझाने का एक हमने खाका तैयार किया है।
यानी न केवल हम लोगों ने अपराधियों के मन में एक भय पैदा किया, बल्कि इन अपराधियों के कृत्यों को भी प्रोसिक्यूशन को तेज कराते हुए उन्हें समय पे सजा दिलाने का कार्य भी किया है। और इसका परिणाम है कि बेहतर कानून व्यवस्था और सुरक्षा की स्थिति न केवल प्रदेश में सुरक्षा का एक बेहतर वातावरण बनाई है, बल्कि निवेश की संभावनाओं को आगे बढ़ाया है। और इस निवेश के माध्यम से प्रदेश में एक करोड़ इकसठ लाख से अधिक लोगों को, नौजवानों को रोजगार और नौकरी भी प्राप्त हुई है।
भांति पुरानी पेंशन योजना लागू करने की मांग करी। इन लोगों ने लगातार आंदोलन और धरना प्रदर्शन किया, लेकिन इस कर्मचारी विरोधी सरकार ने इनकी बात नहीं सुनी। कमेटी भी बनाई, आश्वासन भी दिया, लेकिन इनकी बात इस सरकार भारतीय जनता पार्टी ने नहीं सुनी। मैं आज ये घोषणा करता हूं कि मेरी सरकार, समाजवादी सरकार बनते ही पुरानी पेंशन व्यवस्था बहाल कर दी जाएगी। इसमें जो भी धनराशि की आवश्यकता होगी उसकी व्यवस्था कर ली जाएगी। मैंने इस संबंध में कर्मचारी और वित्त विशेषज्ञों से वार्ता कर ली है।
ने और पार्टी के केंद्रीय नेतृत्व ने मंजूरी दी है। इसमें हम तैंतीस उम्मीदवारों का ऐलान करने जा रहे हैं और पिछली बार की तरह इस बार भी हमारी प्राथमिकता सुयोग्य कैंडिडेट देने की है।
तो मेहमान इस डिबेट पर जुड़ चुके हैं, उनसे आपको रूबरू कराता हूं और फिर इस चर्चा को शुरू करता हूं। सबसे पहले दिवाकर सिंह हमारे साथ कांग्रेस से जुड़े हुए हैं, सुधा मिश्रा जी, माफ कीजिएगा बी जे पी से जुड़े हुए हैं, सुधा मिश्रा जी हमारे साथ कांग्रेस से जुड़ी हुई हैं। इसके अलावा अंबुज पटेल हमारे साथ आर एल डी से जुड़े हुए हैं, जावेद अहमद साहब हमारे साथ समाजवादी पार्टी से जुड़े हुए हैं और अनुराग मिश्रा हमारे साथ आम आदमी पार्टी से जुड़े हुए हैं। आप सभी मेहमानों का आज की डिबेट में बहुत बहुत स्वागत है। दिवाकर जी, आप लोगों के लिए चुनाव काफी टफ होता जा रहा है, क्योंकि पहले तो आप लोग कह रहे थे कि हम लोग अकेले हैं उत्तर प्रदेश में, कोई टक्कर में नहीं है। आज प्रियंका गांधी ने एक मैनिफेस्टो जारी किया है और उस मैनिफेस्टो में आप लोगों के सामने सबसे बड़ी समस्या रोजगार को लेकर जो है उस समस्या को खड़ा किया है। कहा है कि उत्तर प्रदेश में जो युवा है वो सबसे ज्यादा रोजगार को लेकर परेशान था और हमारी सरकार बनते ही हम उत्तर प्रदेश में रोजगार के अवसरों को और बड़ा चढ़ा करके रखेंगे। युवाओं को परीक्षा देते समय, आने जाने के समय किसी प्रकार का कोई पैसा नहीं देना पड़ेगा। एक समस्या ये हो गई। दूसरी चीज, अखिलेश यादव जो मुख्य विपक्षी पार्टी है उत्तर प्रदेश में, आपके लिए आप भी जानते हैं, माथे पसीना भी आ रहा आपके। अखिलेश यादव कल कह रहे थे कि आप लोग कर्मचारी विरोधी हैं और इसी वजह से आप लोगों ने पेंशन बंद कर दी थी। काफी हु हल्ला भी कर्मचारियों ने किया, लेकिन आप लोग पेंशन लागू नहीं कर रहे हैं। अब उनका समर्थन समाजवादी पार्टी को हो गया है। ये समस्याएं आप लोगों के लिए कितनी बड़ी हैं?
नितिन जी, कांग्रेस का जो घोषणा पत्र जारी हुआ, घोषणा पत्र तो लुभावने होते हैं, घोषणा पत्र तो लोग लुभावने बनाए जाते हैं।
नहीं तो दूसरे का घोषणा पत्र लुभावना होता है, आपका नहीं होता है।
जी जी, तो सुनिए, हमारे अभी योगी आदित्यनाथ जी का बयान आया है, महाराज जी का, कि हमने आउट इस नौकरियां को व्यवस्था करके एक करोड़ इकहत्तर लाख नौकरियां का सृजन किया है, जिससे हमारे युवाओं को रोजगार मिला है। और दूसरी बात रह गई अखिलेश जी के संबंध में कहना है, अखिलेश जी जब अपनी सरकार बारह से सत्रह तक चलाए तब उनको ही तो दो हज़ार चार या पाँच से पेंशन बंद है ना, पाँच के बाद से पेंशन बंद है, तब इनके ध्यान में नहीं आया ये पेंशन कहाँ से देंगे। जो व्यवस्था बन गई, जो टी ए डी ए बढ़ गया, जो बातें होती हैं, जैसे बैंक की जो व्यवस्था थी, बैंक में कभी पेंशन नहीं हुआ करती थी पहले, अब शायद हो रही है पेंशन में, लेकिन हर जगह जब एक व्यवस्था बन गई पेंशन की जगह फंड हम उतना ज़्यादा दे दे रहे हैं, ग्रेजुएटी फंड दे दे रहे हैं और फंड दे दे रहे हैं, वो खुद स्कीमें हैं पेंशन के हिसाब से। कर्मचारी हमारे भाई लोग अपनी पेंशन की स्कीम तो चला ही रहे हैं। रह गई बात इनके कहने की, तो कह रहे हैं करेंगे कहाँ से, ये नहीं बताया इन्होंने।
अच्छा, आप लोग ने तो कर दिया अभी शाम को थोड़ी देर पहले, ये लोग कह रहे हैं कि हम लड़की के दम पे चुनाव लड़ेंगे और अदिति सिंह को टिकट दे दिए आप लोग।
हम तो हमेशा महिलाओं का सम्मान करते हैं, महिलाओं का सम्मान होता है।
तो कांग्रेस नहीं करती है क्या? वो तो कह रही है कि हम लड़कियों के मुद्दे पर चुनाव लड़ रहे हैं।
कांग्रेस युवाओं का नाम ली है, हम पूरे प्रदेश का नाम।
अरे लड़की हूँ लड़ सकती हूँ, कब से कहते आ रहे। कल आप लोग प्रियंका मौर्य को ले आए अपने साथ।
लड़की हूँ लड़ सकती, इनकी पोस्टर गर्ल जो है वो तो आज भाजपा में नेता बन गई, इनके यहाँ तो पोस्टर गर्ल बनी थी, आज तो भाजपा की नेता हो गई।
हाँ।
तो हम लोग सम्मान करते हैं ना, ये लोग तो पोस्टर बनाते हैं।
तो मतलब इन मुद्दों का आप लोग ने तोड़ यहीं से ढूंढा है कि इनके नेताओं को ले आओ अपने साथ, टिकट दे दो।
नहीं, नहीं, नेताओं नेताओं को लाना और जाना एक पार्टी की नीतियों से जो लोग प्रभावित होते हैं या जो लोग नाराज होते हैं,
हाँ। हाँ। हाँ।
अचानक
जिनकी नहीं अचानक अचानक आप में भी जाता है, अचानक सब में आता है, लेकिन जिस पार्टी में
हाँ।
चुनाव के समय।
चुनाव के समय में अदला बदली नेताओं की होती है, इससे कोई अछूता नहीं है।
हाँ। अरे एक एक और अदला बदली आप लोग ने करी है, संघमित्रा मौर्य और अपर्णा यादव को लेकर एक पोस्टर आप लोग ने जारी कर दिया कि उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा।
क्यों बताए, ये देख लीजिए, यह देख लीजिए, उनके घर की बेटी बहू कहाँ सुरक्षित है, ये भाजपा में सुरक्षित है, वो नहीं जा रही है।
हम्म, अच्छा,
अपने जो घर को लेके नहीं जा पाया, अपने बहू बेटियों को लेके नहीं जा पाया, उससे बढ़िया उसका स्वराज्य क्या हो सकता है भाजपा में, जहां पर सभी लोग सुरक्षित हैं, सबको पता है भाजपा ही सबकी सुरक्षा देती है।
हम्म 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 हम्म
और भाजपा में गुंडा राज, माफिया राज नहीं चल रहा है।
हम्म
आप पूरे पाँच साल के कार्य में देख लिए, गुंडा माफिया नहीं है, या तो जेल में है या तो अपनी जगह पे पहुंच गया है।
हम्म हम्म
यहाँ गुंडा माफिया राज नहीं चल रहा है।
हम्म
ये जोगी जी की सबसे बड़ी सरकार की उपलब्धि है, महाराज जोगी जी की, कि इसकी इसकी प्रशंसा भारत ही नहीं पूरे विश्व में हो रही है जोगी जी के कार्यों की।
हम्म हम्म अच्छा, इसे ये सपा वाले काहे कह रहे कि कर्मचारी विरोधी हैं आप लोगों, पेंशन वेंशन को लेकर के?
हमने तो पहले कह दिया, इन बारह से सत्रह में कहाँ थे?
हाँ
बारह सत्रह में कर्मचारी विरोधी नहीं थे।
हाँ
जब पांच में लागू हुई, उसके बाद सात में बसपा आई, सात से बारह चलाई, बारह से सत्रह सपा चलाई, तब इनको नहीं था।
हाँ हाँ हाँ
ये क्या देंगे? पेंशन देंगे?
हाँ
ये बताइए, ये पेंशन कहाँ से देंगे? बेरोजगारों को भत्ता देने के लिए एक साल दिए, उसके बाद इनका बेरोजगारी भत्ता कहाँ गया?
हम्म नहीं, वो तो कह रहे हैं हम बिजली भी देंगे तीन सौ यूनिट।
यही नहीं, बिजली तो देखिए इनका लुभावना है, ये देंगे कहाँ से?
हम्म अच्छा, आम आदमी पार्टी की आज आज हाँ
आज सुन लीजिए, पहले बिजली पे सुन लीजिए। इनके समय में आप भी देखिए कब आती थी बिजली ये नहीं पता होता था, जाती थी हमेशा के लिए जाती थी।
हाँ अच्छा।
ट्रांसफार्मर बदलने के लिए आप देहात से नहीं, मैं गांव देहात से आया हूं, गांव के लोग इकट्ठा करते थे, चंदा करते थे, तब जाके ट्रांसफार्मर जाता था।
हाँ हम्म अच्छा
आज चौबीस घंटे के अंदर भाई साहब कोई बता दे ट्रांसफार्मर अगर खराब हुआ न लगा हो, ऑनलाइन करिए रजिस्ट्रेशन, जो रजिस्ट्रेशन पर के ऑनलाइन शिकायत दर्ज करिए, चौबीस घंटा में नहीं पहुंचा, ऐसी कोई शिकायत आपको खोजने पर नहीं मिलेगी।
हम्म हम्म
इनके समय के पुराने जर्जर तारों भरोसे चल रहे थे, रोज लाइन फॉल्ट होता था, रोज लाइन लॉस होती थी।
ठीक है सर। हम्म हम्म
आज हमारे महाराज जी के नेतृत्व में, भारत सरकार माननीय मोदी जी के नेतृत्व में जो व्यवस्था उन्होंने बिजली के संबंध में दी है, कोई अछूता पुरवा नहीं रहे, चाहे कितनों दूर हो।
ठीक है सर, मैं आता हूं आपके पास।
जी।
सुधा मिश्रा जी हमारे साथ कांग्रेस से जुड़ी हुई हैं।
जी
सुधा जी, आज आप लोगों की तरफ से मैनिफेस्टो जारी किया गया है और ये कहा गया है कि युवाओं की बेहतरी के लिए, युवाओं के रोजगार पर हम लोग ने सबसे ज्यादा फोकस किया है इस ये मैनिफेस्टो में।
जी।
लेकिन दिवाकर सिंह जी कह रहे हैं कि सरकार ही नहीं आएगी तो मैनिफेस्टो काहे का।
अभी अभी आप इन्होंने कहा ना कि लुभावना, तो इसके लिए हम लुभावना शब्द प्रयोग कर सकते हैं कि सपने में जीना बहुत अच्छी बात है, और सपने जब आदमी देख रहा होता है ना तो टूटता भी है, क्योंकि नींद खुलती है, नींद खुलेगी जनता की।
हाँ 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 हम्म हम्म नहीं तो किसके लिए कह रही है, अपने लिए कि इनके लिए?
ये अपने अपने, अपने लिए, हमारे इन लोगों को जो सपना हो रहा है ना कि हम नहीं आएंगे, ये सपने टूटने वाले हैं और ये जनता समझ चुकी है।
हाँ अच्छा
जो बात हमने इस मैनिफेस्टो में की है, जो आपने देखा है, आप जानते हैं कि लुभावने बातें आप कुछ भी कर लीजिए कि हम बिजली देंगे, मतलब हम जनता को, अपने युवा को बेकार बनाएंगे, बेरोजगारी रहेगी और हम बेकारी भी देंगे कि तुम बिस्तर पे पड़े रहो, हम बिजली फ्री दे रहे हैं, खाना फ्री दे रहे हैं, घर पे बैठे रहो।
हम्म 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 अच्छा, नहीं तो ये तो आम आदमी पार्टी भी दे रही है, वो भी कह रहे।
जबकि बिल्कुल मैं इन्हीं सब की बात कर रही हूँ कि होता क्या है, जब आपको जानते हैं कि जब हमारे सी एम आई सी एम आई आई जो हमारी है, सेंटर फॉर मॉनिटरिंग जो इकोनॉमी आपका रेट होता है, उसमें जो आ, मार्च दो हज़ार सत्रह में बात की गई थी बेरोजगारी की, उसका जो परसेंटाइल था टू पॉइंट फोर परसेंट था।
हाँ
जब ये नवंबर दो हज़ार इक्कीस में आता है तो ये जो बढ़ जाता है फोर पॉइंट एट, मतलब बेरोजगारी की जो दर है, मतलब हमें जिस जिस युवा के भरोसे हम भविष्य की संकल्पना कर रहे हैं उसके पास रोजगार ही नहीं है।
नहीं तो ये डाटा क्या दिवाकर जी को नहीं मिला था क्या? क्योंकि आज इनके नेता कह रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में पांच लाख नौकरियां हमने दी हैं साफ सुथरी तरीके से।
नहीं, साफ और सुथरी सब देखिए ना, साफ कर दिया, सुथरा कर दिया, कुछ बचा ही नहीं है, मतलब पद है।
हाँ। अच्छा।
अब अगर मैं बात करूं कि कितने लोग, मैं पहले अपने मैं अपने फैक्ट्स दूंगी कि जब दो हजार अठारह में भर्ती निकली, दो हज़ार उसके बाद दो हज़ार अठारह में परीक्षा हुई, दो हज़ार उन्नीस में रिजल्ट आया और भर्ती रद्द कर दी गई। फिर जूनियर असिस्टेंट का दो हज़ार उन्नीस में भर्ती निकली, दो हज़ार बीस में उसकी परीक्षा भी हुई जनवरी में, और इक्कीस में उसका टेस्ट हुआ, उसके बाद वो कुछ आज तक उसका रिजल्ट नहीं है। फिर फॉरेस्ट गार्ड की परीक्षा हुई, भर्ती निकली, सब कुछ हुआ, कुछ नहीं हुआ। टेट का एग्जाम तक आप देख ही रहे हैं क्या उसके हालत हुए। मतलब साफ सुथरे हमने रोजगार दिए, कह रहे हैं लोग कि हमने आए, लेकिन रोजगार मिला किसको? अगर मैं युवा वर्ग की बात करूं और आप चूंकि खुद उस चीज को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो आपसे बेहतर बात को नहीं जानता होगा कि रोजगार अगर आया तो गया कहाँ। कम से कम दिखना तो चाहिए ना कि रोजगार आया। हमारे जन जो बीच में घूम रहे हैं, हमेशा स्तर पे जब तह पे आके कोई बात ही नहीं होती है। बात हम सिर्फ बैठते ऐसे रूम में बैठ कर बातें किए जा रहे हैं कि ये हमने कर दिया। अरे जो कर दिया वो दिखना चाहिए ना। बातें कहने से राजनीति करना सिर्फ एक घर में बैठ के अंदर नहीं, कमरे में नहीं होता है। जब तक आप सतह पे नहीं पहुंचोगे, आपको पता है कि हमारे प्राथमिक विद्यालयों में डेढ़ लाख पद खाली हैं। हमारे अगर बेसिक शिक्षा में जो प्रधानाचार्य के हैं एक लाख पद खाली हैं। माध्यमिक शिक्षा में अगर आप देखें तो अड़तालीस हजार पद खाली हैं। उसके बाद अगर आप उसके ऊपर जाइए उच्च शिक्षा में, तो वहाँ पे जो जो रिक्त पद हैं वो हैं पच्चीस हजार, माध्यमिक शिक्षा में चार हजार, बेसिक शिक्षा में, मतलब अगर आप उनकी लिस्टिंग करके देखिए तो आपके पास एक बड़ी संख्या मिलेगी जहाँ पे रिक्त पद है। मतलब आपको पद बनाना नहीं है, ऑलरेडी आपके पास चीजें हैं, आपको सिर्फ भर्ती निकालनी है, वहां पे लोगों को रोजगार देना है, और आपकी जनता में जो बेरोजगारी की दर बढ़ रही है वो अपने आप कम हो जाएगी।
क्या कारण था सरकार के सामने कि उन्होंने इस तरह की भर्तियां पूरी नहीं करी या फिर रोजगार नहीं निकाला?
अब ये उनके क्या भाव थे, वो क्या चाहते थे? हो सकता था उनको लग रहा था कि हम जो आ, लोगों को
नहीं, ये कह रहे हैं कि हमने साफ सुथरी तरीके से करी तो शायद इसी में समय लग गया हो।
नहीं नहीं नहीं, कोई साफ सुथरा नहीं किया उन्होंने।
हाँ।
उन्होंने साफ ही कर दिया ना, भर्ती कैंसिल ही करा दी।
अच्छा।
मतलब रिक्त पदों की तो जानकारी भी नहीं रखे कि कितने रिक्त पद हैं, कम से कम उनको ही भर देते। अरे साफ सुथरे तरीके से कुछ करना था तो रिक्त पद साफ करने में दिखा होगा ना कि ये रिक्त है, यहाँ पे पद आने चाहिए। आप जानते हैं कि हमारे जितने उच्चासीन पद पे लोग हैं, हमारे प्राथमिक सरकारी स्कूलों में ही पढ़ के वहां तक पहुंचे हैं, है ना। हम जानते हैं कि जितने भी उच्चासीन लोग हैं इस समय आयु वर्ग चालीस से लेकर साठ में आप जाइए तो जितने भी उच्चस्थ लोग हैं जो पदों पे कार्य कर रहे हैं, हमारे यू पी एस सी से लेकर जितनी भी संस्थाएं हैं जहां भी देख लीजिए, सब वही प्राथमिक विद्यालयों से ही पढ़ के निकले हुए लोग हैं। वहाँ पे कॉन्वेंट एजुकेशन नहीं था उस समय, जिस समय वो लोग पढ़ के वहां तक पहुंचे। अगर हमारी वो शिक्षा व्यवस्था उस समय की इतनी अच्छी थी कि उस समय का पढ़ा लिखा व्यक्ति इस देश को चला रहा है, तो क्या हमारी वो शिक्षा व्यवस्था जो थी बेहतर नहीं थी?
आपको उसमें बेहतरी के उपाय और नहीं ढूंढने हैं।
हम्म
अगर कुछ खामियां उसमें आई हैं तो उसमें कैसे हम उन्नत कर सकते हैं, कैसे उस शिक्षा व्यवस्था को हम सही कर सकते हैं, उसकी आप बात नहीं।
हम्म
आप कहोगे निजीकरण कर रहे हैं हम, इसको हम प्राइवेट सेक्टर में लाएंगे।
हम्म
अरे क्यों लाएंगे? आप जिस पद पे पहुंचे हैं आप उसी की देन है, तो उसी शिक्षा व्यवस्था को आगे बढ़ाइए, उसमें जो रिक्त पद है उसको आगे लाइए। आपको बातें नहीं करने हैं। युवाओं को अगर कहने के लिए आपने बैठाया कि हम करेंगे करेंगे, करने का वक्त है ये, ये कहने का वक्त नहीं है। जो चीज़ें हो चुकी हैं, नहीं हुई हैं, मैं बस ये चाहती हूँ अपने अपने पार्टी की तरफ से मैं जो बयान चाहती हूँ देना कि हमारे युवाओं को सच में ज़रूरत है।
हम्म
आप जानते हैं, अगर मैं बात करूँ, मैं शिक्षिका स्वयं हूँ, पद निकलते हैं, अगर अगर पद निकाले जाते हैं किसी प्राइवेट कॉलेज, इंस्टीट्यूट, यूनिवर्सिटी, किसी की बात कर लीजिए, किसी जगह, वहाँ पे पूछा जाता है कि कितनी सैलरी लेंगे आप।
अच्छा। हम्म ठीक है, ठीक, मैं मैं आता हूँ आपके पास जल्दी से मैम, जल्दी से।
मैं इस बात को पूरा कर लूँ, इस बात को, हाँ बस तुरंत सैलरी पूछी जाती है, बार्गेनिंग वहाँ पे होती है कि ये तो पाँच हज़ार ले रहा है तो आप छः क्यों मांग रहे हैं।
हम्म हम्म
तो जिसको छः मिलने की गुंजाइश थी बेचारा वो पाँच में मान जाता है। ये बेरोजगारी की वजह से हो रहा है क्योंकि पद नहीं मिल रहा है उसको।
ठीक है, ठीक ठीक है मैडम, मैं आता हूँ आपके पास। जावेद अहमद हमारे साथ समाजवादी पार्टी से जुड़े हुए हैं। जावेद भाई, ये दो तीन चीजें हैं। पहली तो ये कि आज कांग्रेस का जो मैनिफेस्टो आया है उसके बाद कांग्रेस के नेताओं का कहना है कि आप लोग की तरफ से ये जो बिजली उजली मुफ्त दी जा रही है, ये लोगों के अंदर काम करने की जो भावना है उसे खत्म कर देगी। लोग घर पे बैठे रहेंगे, सब कुछ मुफ्त मिल रहा है, तो पहली चीज तो ये क्यों कर रहे हैं आप लोग। दूसरी चीज ये है कि बीजेपी के नेता दिवाकर सिंह जो है वो कह रहे थे अभी कि ये जो पुरानी पेंशन वाला मामला है ये तो आपकी सरकार के समय से चला आ रहा है, पहले आप लोगों ने इस पर विचार विमर्श क्यों नहीं किया, अभी क्यों सोच रहे हैं आप लोग?
चुनाव के समय सभी राजनीतिक दल अपना घोषणा पत्र जारी करते हैं, कौन क्या वादा कर रहा है, जनता किस पर भरोसा कर रही है और किसके पास संगठन है जो अपने वादों को, अपने संकल्पों को नीचे तक ले जाए।
हम्म हम्म हम्म
ये एक विषय है। सभी राजनीतिक दलों को लोकतंत्र में पूरी स्वतंत्रता है कि वो जनता के बीच अपने कार्यक्रम के साथ जाए, पहली बात।
हम्म हम्म हम्म
दूसरी बात जो दिवाकर जी ने कही कि आपने पहले, अरे खत्म तो मान्यवर भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने ही किया था ना पेंशन की व्यवस्था को, अटल जी के समय समाप्त हुई थी ये दो हज़ार दो में।
हम्म हम्म
तो जब आपने समाप्त किया है, आज वो समस्या लगातार जब उसके लिए कर्मचारी संघर्ष कर रहे हैं, शिक्षक संघर्ष कर रहे हैं और उन कर्मचारियों का शिष्टमंडल और एक प्रतिनिधिमंडल जब अखिलेश जी से बात करता है और वो अपने एक्सपर्ट से बात करते हैं कि ये क्या व्यवस्था हो सकती है कर्मचारियों को जो पुरानी पेंशन बहाली की बात है, क्या वो संभव है उत्तर प्रदेश के संसाधनों के आधार पर।
हम्म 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 हम्म
जब उनकी राय प्राप्त हो जाती है तब अखिलेश जी ने बात की है, कोई हवा में बात नहीं की है कि हवा में बात कर दी।
नहीं तो ये कह रहे दे ही नहीं पाएंगे, इतना भार हो जाएगा, वो भार कहां से निपटाएंगे?
अच्छा, तो अब आप ये बताइए कि ये फिर अगर नहीं सब दे पाएंगे, ये रुपया उत्तर प्रदेश की जनता जो कर के रूप में दे रही है, ये जो देश की सबसे बड़ी दूसरी इकोनॉमी बताने की बात कर रहे हैं, तो ये रुपया है किसका? ये रुपया खर्च कहाँ होगा? जन सरोकार पर खर्च होगा ना, जन सरोकार के इतर तो नहीं खर्च होगा। अरे सरकार अगर सुचितापूर्ण ढंग से चलेगी, अपना काम करेगी, तो वो सरकारी जो खर्च है उसको भी मिनिमाइज करने का काम करेगी, मैनेज करने का काम करेगी कि हम सरकारी खर्च को किस तरीके से घटाकर और ये पैसे को बचाकर हम पुरानी पेंशन बहाली पर खर्च करेंगे, कि हम लोगों को निःशुल्क बिजली उपलब्ध कराने पर या तीन सौ यूनिट बिजली उपलब्ध कराने की बात करेंगे। जो लोग आज यहाँ इस तरीके की बात कर रहे हैं वो पंजाब में किसानों को पहले से निःशुल्क बिजली दे रहे हैं, तो क्या वो अपने घर से दे रहे हैं या अपने दल से दे रहे हैं? वो दे तो सरकारी संसाधन पर ही रहे हैं, वो कहीं पर भी मिल रही हो। आखिर उत्तर प्रदेश के अंदर जो अब तक का उत्पीड़नात्मक शासन रहा है, इसमें ऊर्जा मंत्री तक ने स्वीकार किया था कि हमने जो मीटर लगाए हैं, ये मीटर जो विद्युत उपभोग हो रहा है उससे अधिक क्षमता से तेज भाग रहे हैं, और देश की सबसे महंगी बिजली उत्तर प्रदेश को मिली। किसानों की अड़सठ हजार रुपए की नलकूप की सब्सिडी सरकार ने छीन ली, किसानों के सिंचाई के लिए बिजली कई सौ गुना ज्यादा इन्होंने महंगी की। तो आखिर जो जेब काट के सरकार का खजाना भारतीय जनता पार्टी ने भरने का काम किया था, जो जनता का पैसा था वो जनता का ही तो पैसा सरकार।
अच्छा, एक एक चीज एक चीज पूछ रहा था मैं आपसे, ये बीजेपी की तरफ से और आज खुद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इस बात को कहा है कि उत्तर प्रदेश में साफ सुथरी तरीके से हम लोगों ने पांच लाख रोजगार दिया है, नौकरियां दी हैं। और पहले के समय में जब सपा की सरकार में या दूसरी सरकारों में भर्तियां निकलती थी, उन्होंने साफ तौर पर सपा को ही कहा, उन्होंने कहा कि सफाई से लोग आ जाते थे, होटलों में रुकते थे और वहां से लिस्ट बना बना भेजते थे कि किसे भर्ती करना है। तो जब उत्तर प्रदेश में साफ सुथरी तरीके से भर्तियां हुई है पांच लाख, उसके बाद आप लोग बेरोजगारी के मुद्दे को क्यों इतना हवा दे रहे हैं? दूसरी चीज, क्या आप मानते हैं कि उत्तर प्रदेश में बीते पांच साल में पांच लाख युवाओं को रोजगार दिया गया है?
देखिए नितिन जी, वादा तो इन्होंने सत्तर लाख लोगों को रोजगार देने का किया था, मैं अब उस बात पे नहीं जाता। हमारे घर की गृहिणियां, महिलाएं, बहनें जब चावल पकाती हैं तो पतीली से एक दाना निकाल कर ही समझ लेती हैं कि चावल पका या नहीं पका। बहुत उदाहरण देने की आवश्यकता नहीं है इस सरकार इस सरकार के लिए कि कितने साफ सुथरे रहे हैं। मैं एक एक करके आपके प्रश्न का उत्तर दे देना चाहता हूं बहुत जल्दी से।
कि किस तरीके से बांदा के कृषि विश्वविद्यालय में पंद्रह पदों पर तेरह लोग तेरह एक जात विशेष के लोगों ने योगी जी ने भर्ती कर दिया। किस तरीके से सवर्णों के निर्धन आय वर्ग के कोटे का पूरा घोटाला इनके ही बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री ने अपने भाई की नियुक्ति करके दे दिया। पहला तो इनका एक जवाब ये मिल गया कि ये कितने साफ सुथरे लोग हैं, सारी योग्यता बांदा में एक जात में नजर आई, और अगर सवर्णों में कोई निर्धन था तो वो बेसिक शिक्षा मंत्री का भाई था जो पहले से असिस्टेंट प्रोफेसर था। ये एक चीज हो गई। दूसरी चीज जो आज योगी जी कह रहे हैं पांच लाख, सदन के अंदर जब पिछला ये अंतिम से पहले का सदन था तो इन्होंने चार लाख का आंकड़ा दिया, उसके बाद विज्ञापनों में साढ़े चार लाख, फिर ये जबान से बोलते रहे सवा चार लाख, आज ये आ गए
साढ़े छह वाला भी मैंने सुना था।
हाँ नितिन जी, अब इसका आपकी भी जानकारी में है कि अभी उत्तर प्रदेश के कार्मिक विभाग ने एक आर टी आई के जवाब में कहा है कि हमें पता ही नहीं है कि किस विभाग में कितनी नियुक्ति हुई। सी एम आई ई के जिस आंकड़े को ये पेश करते हैं उस आंकड़े के अंदर जाइए कि जो रोजगार दिया है उस वो रोजगार किस प्रकार का है और रोजगार छीन कितने गए इस सरकार के रहते, ये ये बताने का कष्ट नहीं करते। अभी और भी योगी जी बहुत सी बातें करते हैं अपनी विफलताओं को छिका छिपाने के लिए, जिस तरीके से झूठ पर झूठ, तेज तेज झूठ बोलकर फर्जी आंकड़ों के बल पर ये लोग बात कर रहे हैं, वो उत्तर प्रदेश की जनता अब तक देखती आ रही है इनके शासनकाल में, और उसका करारा जवाब भी जनता देने को तैयार है।
ठीक
सातों चरण में इनको जवाब मिलने जा रहा है।
ठीक है सर, मैं आता हूं आपके पास। हमारे साथ अंबुज पटेल मौजूद है, मैं उनके पास बाद में आऊंगा, पहले मैं आता हूं अनुराग मिश्रा के पास। अनुराग जी, आप लोग की तरफ से कहा गया है कि बिजली जो है वो मुफ्त दी जाएगी, सबसे पहले आप लोग ने इस बात को कहा, तो बीजेपी भी कह रही कि हमने बिजली का जो दाम है वो आधा कर दिया किसानों के लिए, तो आपको लगता है कि ये काउंटर में किया गया है, जो डैमेज होता है उसको कंट्रोल करने में? और दूसरी चीज ये है कि कांग्रेस कह रही कि ये इस सबसे तो भैया मुफ्त वाली आदत पड़ जाएगी, कोई कुछ करेगा ही नहीं।
समय दीजिएगा क्योंकि काफी देर बाद मुझे नंबर लगा है मेरा, तो हाँ नहीं जल्दी करूंगा।
हाँ सर, जल्दी से, लेकिन थोड़ा जल्दी जल्दी जी।
मैं आपको पहली बात बता दूं, राजनीति तर्कों से और भाषणों से नहीं चलती है, राजनीति भरोसे से चलती है।
हाँ। हम्म हम्म हम्म
और मुझे लगता है कि पता नहीं कौन भारतीय जनता पार्टी में इस समय रणनीतिकार बना हुआ है जो इन लोगों की रणनीति बना रहा है, और ये लोग जिस तरीके से अपना झूठा प्रचार कर रहे हैं, आज ये पूरी तरह से विश्वास खो चुके हैं।
हम्म हम्म नहीं, कैसा झूठा प्रचार?
मैं आपको बता दूं,
इन लोगों ने कहा पांच लाख नौकरी दी तो क्या नहीं दी क्या?
नहीं, अब दुर्गेश चौधरी, आप मालूम है कितने साफ सुथरे ढंग से लेखपाल की भर्ती नहीं निकलती और हमारे मुख्यमंत्री जी अपने ट्विटर हैंडल से दुर्गेश चौधरी को नौकरी दे देते हैं।
हम्म
नौकरी की बात करेंगे तो आपको यही तो मैं कह रहा हूं कि नौजवान से अगर आप झूठ बोलेंगे और कहेंगे दस लाख नौकरी, आज हर नौजवान के हाथ में एंड्रॉइड फोन है और वो देख रहा है, आप उसके जले पे नमक छिड़क रहे हैं, वो और गुस्सा होगा, लाल होगा और आपको उसी प्रतिक्रिया में अगर आप शायद चुप रहते तो कुछ लोग आपको धर्म के नाम पे इधर उधर करके आप बांट बूट करके किसी तरह से कुछ हो सकता है, कुछ वोट आप ले लेते।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन जो आप ये कर्म कर रहे हैं ना, ये जो पाप कर रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, इससे जो नौजवान कड़ाके की सर्दी की ठंड में उनहत्तर हजार वैकेंसी के जो आ, हमारे आ, उसमें समायोजन को लेकर के बाईस हजार लोगों के समायोजन को लेकर के लड़कों ने लाठियां खाई, जो शिखा पाल बहन हमारी टंकी पर बैठी थी, आज उसकी आत्मा रो रही है।
हम्म हम्म
आप उस आ, कि किस तरीके से वो परेशान हुई। उसके बाद आप देख लीजिए कि आज शिक्षा मित्र हमारे, जिनको इन्होंने खुद प्रधानमंत्री जी ने कहा था कि उनका न्यायोचित फैसला करेंगे, उनके साथ इन्होंने धोखा करने का काम किया, इन्होंने अनुदेशकों के साथ धोखा करने का काम किया, इन्होंने आंगनबाड़ी के साथ धोखा करने का काम किया।
हम्म
तो इनकी तो बात ही छोड़ दीजिए, ये सब बहुत झूठे लोग हैं, बहुत झूठ बोल रहे हैं। और मैं आपको बता दूं, मैं स्वयं चुनाव लड़ रहा हूं रानीगंज विधानसभा से, और आम आदमी पार्टी का आम आदमी पार्टी का ये तरीका है, मैं आपको बता रहा हूं, ये वहां आपके कैमरे नहीं पहुंचेंगे, ना कोई नेता पहुंचेगा।
हम्म अच्छा, बहुत शुभकामनाएं आपको। हम्म हम्म
आज ये लोग टिकटों के लिए लखनऊ और दिल्ली में लगे हुए हैं।
हम्म
मैं तीन बार तीन तीन बार मैं लोगों के पास जा चुका हूं। पैंतालीस गांव ऐसे हैं जिनके एक एक घर में हर जाति वर्ग के मैं पहुंच चुका हूं।
हम्म
आपको बता दूं, इतना गुस्सा है लोगों को और इतना केजरीवाल जी के प्रति इतना भरोसा और विश्वास है।
हम्म हम्म
मैं आपकी जिम्मेदार चैनल बैठ के कर रहा हूं कि अगर मेरा एक एक प्रत्याशी अगर वो ईमानदार है, क्योंकि जनता तो आंख बिछाए बैठी हुई है, अगर वो एक एक घर अगर चला गया, मैं तो जा रहा हूं और मैं आपके चैनल बता रहा हूं, दस मार्च के बाद मैं बैठूंगा और आपको विजयी प्रत्याशी के रूप में देखूंगा।
हम्म हम्म तो ये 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 बी जे पी वाले कौन सा जन आशीर्वाद लेने घर घर जा रहे हैं? कह रहे थे कि हम लोग जन आशीर्वाद यात्रा कर रहे हैं।
कुछ नहीं, ये लोग बाजारों में जाते हैं और इनके ठीके होते हैं प्रधानों के माध्यम से, जगह जगह दलालों के माध्यम से, कोई गरीबों के घर नहीं जाता।
हाँ, अच्छा,
और मैं बता दूं, आज आप गांव में चले जाइए, इतनी झुग्गी झोपड़ियां मिलेगी।
हम्म हम्म
सारे जो सक्षम लोग थे उन्होंने प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ उठाया, उन्होंने ही गैस का लाभ उठाया, जो उज्ज्वला योजना थी उसका भी लाभ उठाया, तो उन्हीं लोगों ने उठाया।
अच्छा, हम्म
गरीबों को एक पैसे की मदद नहीं हुई। क्यों?
ठीक है सर,
क्योंकि उसमें दलाली हो रही है, खेला हो रहा है।
ठीक है,
पांच हजार रुपए छह हजार रुपए ऊपर से लिए जा रहे हैं, बीच में दलाल लगे हुए हैं।
ठीक है,
जब तक आप उसके, जो बेचारा गांव में है, जिसको कंप्यूटर नहीं जानकारी है, जो गरीब है, जिसके पास झोपड़ी नहीं है, उसके घर अगर सरकार के लोग जा करके बैठ करके वहां उसका भौतिक सत्यापन करके अगर उसको लाभ नहीं देंगे, तो मैं आपको बता दूं कि लोगों का दर्द इतना है कि लोग गुस्से में हैं। सपा, भाजपा, कोई ऐसा राजनीतिक दल नहीं है जिसने अपना भरोसा बनाया हो।
ठीक है, ठीक है सर, ठीक है, ठीक है मिश्रा जी,
भरोसे की, हम भरोसे की बात मैं कर रहा हूं। और दूसरी बात मैं कर दूं, नहीं एक मिनट के लिए, बस एक मिनट के लिए मैं बस छोटी सी बात मैं कर दूं, बहुत जल्दी से कर रहा हूं।
ठीक है, मैं आता हूं, मैं आता हूं, मैं आता हूं आपके पास, जल्दी से, जल्दी से प्लीज, जल्दी से। हम्म
बिजली को ले लीजिए, बिजली को हम, ये हमारी अपनी मजबूती थी, ये हमारी अपना वो था कि हमने बिजली के लिए बोला, हमने कहा कि बिजली हम फ्री करेंगे।
हम्म हम्म हाँ।
आज समाजवादी पार्टी को बोलना पड़ता है हम भी बिजली फ्री करेंगे, भारतीय जनता पार्टी को कहना पड़ रहा है हम आधा कर रहे हैं।
हम्म
उसी दिन हमारी आधी जीत हो गई। अब बाकी जो जीत है वो दस मार्च को आपको अप्रत्याशित रिजल्ट मिलेगा आम आदमी पार्टी की तरफ से।
अच्छा, ठीक है,
जब तक ये टिकट बांटेंगे तब तक हम अंदर अंदर चाल करके जनता तक पहुंच जाएंगे अपनी नीतियों को लेकर।
ठीक है सर, ठीक है, मैं आता हूँ। हमारे साथ अंबुज पटेल हैं आर एल डी से। अंबुज भाई, एक और बयान है जहां पर बी जे पी के नेताओं की तरफ से आज बोला गया है कि किसानों को जो समस्याएं पहले होती थी, चाहे भुगतान को लेकर हो गई, सिंचाई को लेकर हो गई, बिजली को लेकर हो गई, हमारी सरकार ने उन सारी समस्याओं का समाधान कर दिया है। आपकी पार्टी किसानों के बीच में रहती है, उनकी समस्याओं पर आप लोग आवाज उठाते हैं, आपको क्या लगता है कि क्या समस्याओं का समाधान हुआ?
देखिए, किसान को जो सबसे बड़ी समस्या है वो है उसके उपज का जो लागत आती है उसका मूल्य ही उसको नहीं पूरा मिल पाता है।
हम्म हम्म
और वर्तमान जो सरकार है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने वादा किया था किसानों के साथ कि जो उनकी उपज में जो लागत आती है इसका दोगुना मूल्य हम हर हाल में आपको देंगे।
हम्म हम्म
जो एम एस पी की गारंटी हमारा किसान मांग रहा है वो इसीलिए मांग रहा है कि कम से कम उसकी लागत तो कम से कम मिल जाए, उसकी जेब से ना लगे, किसान आत्महत्या करने को मजबूर ना हो।
हम्म हम्म
दूसरा सबसे बड़ा जो भुगतान है वो गन्ना के मूल्य का भुगतान है। आज भी आप देखेंगे बी जे पी सरकार कह रही कि हमने भुगतान कर दिया है, लेकिन लखीमपुर में आज ही आप जाके देख लीजिए, आज भी गन्ना किसान लखीमपुर में जो चीनी मिल है वहाँ धरने पे बैठा हुआ है।
हम्म वो आज भी कह रहे हैं। हम्म
तो गन्ने का भुगतान का एक एक बड़ा जो अर्थव्यवस्था है किसान की, उससे रीढ़ टूटती है कहीं ना कहीं किसानों की।
हम्म
उपज में जब उसकी लागत नहीं निकलती है तो अगली वो बुआई कैसे करे, बीज कहाँ से खरीदे, खाद की जो बोरी थी वो पहले से कम हो गई, खाद जो पहले जितनी मिलती है उससे भारतीय जनता पार्टी ने वो कम कर दी, कालाबाजारी अलग से हो रही है।
हम्म हम्म
तो किसान, और दूसरा ये जो बिल लेके आए थे जो अभी वापस ले लिया, इस बिल में इस बिल को वापस लेने के बाद भी अभी तक भारतीय जनता पार्टी ने एम एस पी की गारंटी का कानून नहीं लाए।
हम्म
अगर वो एम एस पी की गारंटी का कानून ले आए तो किसानों को कहीं ना कहीं राहत मिलेगी।
और हालांकि ये एक अच्छी बात है, कम से कम किसानों के लिए ये जो तीन ये जो बिल था इन्होंने वापस लिया, लेकिन किसान अभी भी असंतुष्ट है। किसान की सबसे बड़ी बात वही है कि उनके लागत का यदि दुगना मिल जाए, जो उनकी लागत है उसे दुगना मिल जाए तो किसान को दिक्कत नहीं होगी, उनकी अर्थव्यवस्था नहीं टूटेगी, किसान आत्महत्या नहीं करेगा और किसान किसानी ही करता रहेगा, बेरोजगार नहीं होगा। नहीं तो हमारा किसान भी बेरोजगारी के ढर्रे पे नौजवानों के तरीके से चल निकला है।
ठीक है सर, मैं आता हूँ आपके पास। दिवाकर जी, आप क्या कह रहे थे, अब बताइए, आपने सबकी बात सुन ली।
पहले तो कांग्रेस के प्रवक्ता का जो है इस पे मैं कहना चाहता हूँ, इन्होंने जो आंकड़ा पेश किया, ठीक है आंकड़ा पेश किया, इनको ये भी देखना चाहिए कितनी नौकरियां हमने दी, इनको ये दिखाई नहीं दे रहा कि
मैं तो शुरुआत से ही बोल रहा हूँ कि आप लोगों ने कितनी नौकरियां दी।
पांच लाख नौकरियां दी,
हाँ,
दुर्गेश चौधरी को दिया, दुर्गेश चौधरी को दिया, बताइए ना, दुर्गेश चौधरी को दिया।
एक करोड़ इकहत्तर लाख रोजगार सृजन किया है, हमारे मुख्यमंत्री जी ने बताया है।
ये ये अनुराग मिश्रा क्यों कह रहे हैं दुर्गेश चौधरी को दिया?
बीच में मत बोलिए, बीच में मत बोलिए, बीच में मत बोलिए, मैं नहीं बोला हूं। और दूसरी बात, झूठ नहीं, बीच में मैं नहीं बोला, आप क्या सच बोले हैं?
अरे तो झूठ बोलेंगे।
आप बस ये बता दीजिए कहाँ कहाँ किस किस वर्ग के रोजगार दिए गए वो बता दीजिए ना।
सुन सुन लीजिए, सुन लीजिए, वर्ग नहीं है हमारे यहाँ, योग्यता के आधार पर, वर्ग के आधार पर नहीं दिया जाता है।
हम्म योग्य, हाँ,
हमारे यहाँ योग्यता के आधार पर जो आरक्षण की व्यवस्था है उसके आधार पर सुचिता पूर्वक सुचिता पूर्वक सरकार काम कर रही है।
बांदा बांदा कृषि विश्वविद्यालय में कौन सी योग्यता एक ही जात में निकल आई, कौन सी सुचिता थी?
आपको पता होना चाहिए नितिन जी।
इसीलिए इसीलिए पेपर लीक होता है।
उनचास हजार
मुझे क्यों
एक एक
सिपाही
बता रहे हैं, जावेद भाई
एक
भर्ती के,
बोल रहे हैं, देखिए।
नहीं, रुकिए, आप चुप होके सुनिए, चुप होके सुन, मैं सुनो, पूरा सुनाऊं।
देखिए उनचास हजार सिपाही भर्ती के,
आप परिवारवाद के बात करने वाले क्या बात करेंगे भाई? आपके परिवार की लिस्ट आती थी, आप क्या बताएंगे?
अरे परिवारवाद, अरे परिवारवाद की कंठी राजनाथ सिंह कौन है?
आपके क्या बताएंगे? खनन की लिस्ट आपकी है, परिवारवाद की लिस्ट आपकी है, खनन मंत्री आज भी जेल में है, तरह तरह के घोटाले हैं, आप क्या बताएंगे?
पीयूष पीयूष गोयल कौन है? धर्मेंद्र प्रधान कौन है? कौन है? संदीप सिंह, राजवीर सिंह कौन है?
आप क्या बताएंगे?
आशुतोष टंडन कौन है?
आप क्या बताएंगे?
प्रेमलता कटियार की बेटी कौन है?
अरे जिसका हृदय परिवर्तन हुआ आपके अत्याचार से, जिसका हृदय परिवर्तन हुआ वो आया भाजपा में, और भाजपा में भाजपा की नीतियों पे चलेगा।
अरे हमको बताओगे परिवारवाद, हमको बताओगे, हमको बताओगे क्या परिवर्तन हुआ?
यहाँ भ्रष्टाचार नहीं है।
परिवर्तन ये हुआ है कि उत्तर प्रदेश खून के आंसू
कोई एक भ्रष्टाचार का आरोप बता दे कोई, योगी जी के आधार
अरे
रो रहा है,
पर
बता तो रहा हूँ, दुर्गेश
देश खून
या योगी जी की
चौधरी को
के आंसू रो
सरकार पे,
बताइए ना
सर
रहा है।
भारत की सरकार पे
भ्रष्टाचार नहीं है।
सर
परिवर्तन ये हुआ
कोई
सर मैं
है, परिवर्तन ये हुआ है कि योगी जी की जात के गुंडे खुलेआम घूम रहे हैं, आपके विधायक चंद्रमणि द्विवेदी पत्र लिख रहे हैं और गुंडे माफिया दिखाई नहीं दे रहे।
एक एक बता दे, एक भी भ्रष्टाचार बता दे। आप लोग भ्रष्टाचार के, कांग्रेस हवा तक बेचती थी, हवा तक बेच दी, कोयला तक बेच दी, क्या आप बोलेंगे? आप क्या बोलेंगे? खनन से लेकर के नौकरी तक आप बेचे हैं, आप पी सी एस की गरिमा को हटा दिए हैं, एक परिवार के एक जात को रख दिया, आप क्या बोलेंगे?
परिवर्तन ये हुआ है कि आपके केंद्रीय गृह राज्य मंत्री का बेटा अपने पिता से प्रेरणा लेकर किसान
आप अपने गिरेबान में झांक के देखिए,
ठीक है, please one by
और
आप कहाँ थे?
one, please please please,
पत्रकार की हत्या कर देता है।
आप चुप रहिए,
एक एक करके बोलिए,
परिवर्तन ये हुआ है।
पहले सुनिए, पहले सुनिए, मैं पूरा बात सुना, मैं भी बोल सकता था।
एक एक करके बोलिए, एक एक करके बोलिए प्लीज।
जहां तक कांग्रेस की बात है, ये अपना श्वेत पत्र लाए हैं, प्रियंका जी हैं, इनकी लीडर बनी है, जो इनका है अपना पत्र लाई है अपने मैनिफेस्टो पर। सारे लोग, हम भी अपना मैनिफेस्टो लाएंगे तो हम भी अपनी बताएंगे कि हम क्या करने जा रहे हैं।
हम्म
हमारे पार्टी का भी मैनिफेस्टो तैयार हो रहा है, तो उस पर मैनिफेस्टो पर मत जाएं।
हम्म हम्म
इनका मैनिफेस्टो ऐसा कुछ नहीं कि अलग से दे दिए, हमने तो दे के दिखाए।
अरे अलग से क्यों नहीं, वो कह रहे कि उत्तर प्रदेश में रोजगार नहीं दिया आपने, इस वजह से हमें लाना पड़ा।
सुन लीजिए, हमने तो दे दिया, हमने तो दे दिया, और कितना देंगे ये भी बताएंगे आपको। हमने तो रेहड़ी वाले पटरी वाले को बिना पैसे का, बिना इंटरेस्ट का हमने पैसा दिया है,
हम्म
पढ़े लिखों को दीजिए,
खोज खोज के दिया है। पढ़े लोगों को रोजगार की व्यवस्था कराई एक करोड़ इकहत्तर लाख की।
हम्म
आप आप एम एस पी एम एस पी पे जा रहे हैं
बिल्कुल नहीं हुई है।
हाँ, जैसे लेखपाल भर्ती कर दिया था मुख्यमंत्री ने अपने ट्विटर हैंडल पे।
किसानों पे, सुनिए सुनिए, पहले आपकी बात का मैं जवाब दे रहा हूं, अभी कांग्रेस का दे लूं, आपकी बात का मैं जवाब दे रहा हूं, क्रमवाइज सुनने की कोशिश रखिए।
सभी प्रयागराज के लड़के पोस्टर फाड़ रहे हैं आपका, प्रयागराज में लड़के पोस्टर फाड़ रहे हैं आपका, जाइए देखिए।
आओ आप सुनिएगा, अरे आप सुनिएगा, ये पी सी एस का पोस्टर किसने फाड़ा, पी सी एस में भर्ती किसने की, आपको दिखाई नहीं, एक भी एक भी भर्ती में बता दीजिए घोटाला हुआ है। आप सोए हैं, आपके बगल का लड़का टी ई टी में हो गया, आपके बगल का लड़का टी जी टी में हो गया, लेक्चरर हो गया, आपको पता नहीं चलता था।
अरे
अब पहले क्या होता था, रिश्तेदारों से लेकर सब जगह घूमते थे कि मुझे देना है, मुझे नौकरी पर जाना है।
मैं सही बात है, आप तो बिना वैकेंसी के ही भर्ती कर लेते हैं, आप तो बिना वैकेंसी के ही, आप बिना वैकेंसी निकाले ही जबरी बुला के भर्ती कर लेते हैं।
आप क्या बताएंगे, आप क्या बताएंगे? सपा वाले, सपा वाले खनन से लेके क्या नहीं बेच दिए। आज आप जांच में घिरे पड़े, आपका मंत्री जवाब नहीं दे पा रहा है, आपके मंत्री जवाब नहीं दे पा रहे हैं। आजम खां की भर्तियां सारी क्या हुई आप बताएंगे? किसको उन्होंने भर्ती किया? पुलिस की भर्ती बताएंगे, एक जात को कितना दिया उन्होंने, कहाँ के लोगों को भर्ती किया,
पा, पांच साल आप रहे
अरे आप
आप क्या बताएंगे?
क्यों नहीं जांच
ठीक है दिवाकर जी,
नहीं जांच कितना
करा के मामला
जावेद भाई
हमारे आप क्या
दिया?
आंगनबाड़ी
बताएंगे?
कुछ बोल रहे हैं।
का?
अरे कृषि
सुनिए, अभी आप वाले का
ठीक है ठीक है
पांच
जवाब
विश्वविद्यालय का
साल आप
दे लेने दीजिए
बताओ ना,
रहे सत्ता
पहले ले ले, उनको
योगी जी ने अपनी
में।
पहले आप,
क्या बोला आपने? आजम खान का पूछा है ना,
जात के तेरह भर्ती कर
नहीं पहले आप, पहले
वो बता रहे हैं।
दिए, बताओ ना।
आपका जवाब, मुझे सबका जवाब देने दीजिए, आपका जवाब देने दीजिए।
हाँ जल्दी जल्दी।
प्रवक्ता महोदय, आपको कैंडिडेट खोजे नहीं मिल रहे हैं, फोन जा रहा है कि कौन लड़ेगा, बता रहे हैं दो सौ पाँच
अरे वो कह रहे हैं हम दो सौ पांच कैंडिडेट लाए हैं, उसमें I S, P S, P C S,
अरे आप
पूछे जा रहे हैं, आप आप लड़ेंगे, आप कहाँ हैं?
P H D सब है उसमें।
आप हवा में हैं। उत्तर प्रदेश में ना आपका कोई वजूद है, ना आपके लोग लुभावने पर है।
अरे हवा में आप हैं, आपको तो नौकरी खुलवा के देना था,
यहाँ की जनता
आपको
चंदा अच्छा
कर्मठी है,
हवा कर
हुआ कि
यहाँ की जनता का
देंगे, आपको हवा कर
सरकारी
बिजली फ्री,
देंगे, घबराइए
नौकरियों में आर एस एस का
बिजली फ्री आप कहाँ दे पाएंगे?
नहीं।
कैडर कौन था ये भी खुलता जा रहा है।
तार नहीं, नहीं बिजली आनी नहीं तो फ्री क्या करेंगे आप?
ले आइए कैंडिडेट, कैंडिडेट ले आइए।
आप क्या बिजली आती ही नहीं तो फ्री क्या करेंगे? आ, हमारे यहाँ बिजली कोई जिला बता दीजिए अठारह घंटे से कम है, कोई शहर बता दीजिए चौबीस घंटे से कम है। आप क्या बताएंगे? आप में चार घंटे ज्यादा बिजली नहीं आती थी, फ्री आप कहाँ से देंगे?
अरे अपने मित्रों से बाईस रुपए यूनिट बिजली खरीद के उनका घर भर रहे हो, उनका घर भर रहे हो।
न तार था न खंभा था। हमारी सरकार ने सारे
हमें
एक पावर प्लांट
खंभे तार
फार्मूला आता है, हमें फ्री
लगाया, एक
सारे पावर
देने का
पावर प्लांट लगाया
हाउस को डेवलप कर दिया,
फार्मूला आता है।
हो, बताओ
उत्पादन बढ़ा दिया। आप क्या बोलेंगे? मलाई खाने आएंगे?
कहाँ बढ़ गया?
मलाई ऐसा नहीं खा पाएंगे, जनता देख रही है।
अरे पावर प्लांट लगा नहीं, उत्पादन बढ़ गया।
जिसने काम किया है
अरे वाह भाई वाह,
ठीक है, please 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 please
वही काम करेंगे,
Bharatiya Janata पार्टी,
please please Diwakar ji,
जिसने काम किया वही
वाह जी वाह।
ठीक है
काम करेंगे।
जनता तो देख रही है, अब की बार जवाब भी
ठीक है ठीक है ठीक है
योगी जी आएंगे,
दे रही है।
दिवाकर जी, हो गया हो गया, प्लीज।
तय भाजपा तय भाजपा। अभी हमको रालोद के प्रवक्ता रालोद के जवाब देने दीजिए।
ठीक है ठीक है ठीक है,
ये क्या बोलेंगे?
जल्दी से बोलिए, जल्दी से जल्दी से।
हमने राष्ट्र हित में कृषि कानून, हमारे मोदी जी ने, प्रधानमंत्री जी ने राष्ट्र हित में कृषि कानून वापस लिया।
हम्म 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 हम्म
नहीं समझा पाए, नहीं समझा पाए, ये लोग भड़का दिए, विदेशी चंदों से भड़काने वाले लोग हैं ये लोग।
हम्म
विदेशी चंदा कैसे चला, ए सी कूलर कैसे चला इनका बॉर्डर पे।
हम्म हम्म हम्म
अब राष्ट्र हित में माननीय प्रधानमंत्री जी ने
ठीक है, आ गई बात, आ गई बात, आ गई सर आपकी
आप लोग तो
एम एस पी पे
बात आ गई सर, आप बाकियों की
चंदा चोर है, आप तो
एम एस पी पे एम एस पी पे
बात ले लेते हैं। Please please
भगवान राम को नहीं छोड़े,
उचित मूल्य मिल रहा है।
please please Diwakar ji,
भगवान राम
गन्ना किसानों का उधार
Diwakar ji please
के चंदे पे चोरी कर
पैसा जो
please.
लिया।
आप नहीं दिए थे हमने भुगतान करा,
ठीक है सर, ठीक है ठीक है, बाकियों का जवाब ले
भगव...
सरकार ने भुगतान करा।
ले, बाकियों का जवाब ले ले, समय थोड़ा कम है।
आज भी सारे लोग आज भी सारे लोग अपने
आपने तो भगवान राम के
ठीक है प्लीज, आ
क्रय केंद्र पर पे
चंदे में चोरी
गई आ गई बात, आ
बेच रहे हैं।
कर ली,
गई बात, आ गई आपकी।
आप कोई कहीं
दलितों की जमीनों को
ठीक है सर, हो गया,
कहीं कोई
हड़प लिया।
ठीक है ठीक है, मैं मानता हूं, मैं मानता हूं, बाकी लोग भी मानेंगे।
दलाली नहीं है, एक पैसे की दलाली कोई नहीं है जी।
वो भारतीय जनता
सुधा मिश्रा जी कुछ कह रही थी, आप जल्दी से
जी
पार्टी
बात बोलिए।
बिल्कुल, मैं बस ये कहना चाहती हूँ
कार्यालय में दस बाई दस का एक
ठीक है
बीच
कि जब
अनुराग भाई,
कमरा है, वहां क्या
में बोलने बीच में
मैं आ रहा हूं, अनुराग भाई मैं
होता है चिड़िया
बोलने की
आ रहा हूं आपके पास।
जानती है।
व्यवस्था बंद करने तो हमें भी बोलना आता बीच में।
हाँ बोलिए बोलिए सुधा जी।
जी मैं ये बोल रही थी, अगर हम सब मिलके, जो राजनीति की बात हो रही है, अगर सब लोग मिलके इस पे बात करें कि जो नहीं हो पाया वो किया जाए।
हम्म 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 नहीं, बीजेपी कह रही कि कुछ ऐसा हुआ ही नहीं जो हमने किया ना हो।
अगर मैं कहूँगी बेरोजगारी को लेके हम, जी नहीं नहीं बता रही हूँ, अब अभी कह रही हूँ, अभी दो एक महीने पहले की बात है कि टेट के एग्जाम में आपने अपने अधिकारी को गिरफ्तार कराया, जो कुछ भी हुआ ये सबको पता है, उसमें मुझे फिर से उस पर नहीं आना है।
हम्म हम्म हम्म
जो हम चाहते हैं अपने मैनिफेस्टो के द्वारा, जो हमने जिसका नाम ही दिया हुआ है कि भर्ती विधान, बस हम ये चाहते थे कि चार चीज़ें अगर हो जाएं जो हमने अपने इस पूरे आ, सरकार बनने के बाद क्या करना है युवाओं के साथ, उसकी बात थी कि अगर हम डी वाई ई टी जो होता है कि तकनीकी और व्यावसायिक जो प्रशिक्षण है वो हो जाए, उद्यमिता हो जाए, और नीति और जो संरक्षण है उसको बनाने का एक नियम, जो बच्चों को व्यावसायिक शिक्षा दी जाए वो दिया जाए और अभ्यास कराया जाए।
हम्म हम्म ठीक है ठीक है, जल्दी से बताइए। हम्म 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 हम्म
अगर हम इस पे बात करेंगे तो हमारे युवाओं को अगर कार्य मिल रहा है, बेरोजगारी नहीं है, जब वो रोजगार में है तो जो उग्र राष्ट्रवाद है, जो राष्ट्रवाद, जो आतंकवाद, जितनी समस्याएं हमारे समाज की हैं, अगर बेरोजगारी खत्म होती है, बेकारी खत्म होती है, बेकारी लाने की बात क्यों करते हैं, क्यों कुछ फ्री देना है, हमें उनको रोजगार देना है, फ्री की आदत नहीं, हमारे अंदर कर्मठता, हम कृषि प्रधान, अरे वो तो जब जीतने पे दे रहे हैं, आप जीतो और ले जाओ, मतलब आपको अभ्यास करना है, उद्यम करना है, उसके लिए फ्री में नहीं मिल रहा है आपको, आप उसके लिए अभ्यास कर रहे हो, आगे आ रहे हो, लड़ रहे हो, फिर पा रहे हो।
हम्म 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 तो फ्री तो आप लोग भी दे रहे हो, स्कूटी स्कूटी वाला जो मामला है। हाँ हाँ अच्छा अच्छा,
उसमें ऐसा नहीं कि आपको घर पे लाके दे दिया स्कूटी हमने बांट दी।
ठीक है ठीक है ठीक, जल्दी से जल्दी से मैडम, जल्दी से।
हमने बात की, जो बस बस बात को मैं सारांश देना चाहूंगी कि जब भी युवाओं को आपने अगर रोजगार दे दिया, उनको ये सिखाना ही नहीं कि तुम्हें ये चाहिए फ्री लेके बैठ जाओ, अभ्यास करो, आगे बढ़ो, अपने देश के राष्ट्र के राष्ट्र के विकास में कार्य करो, ये हमारा मैनिफेस्टो कहता है।
हम्म हम्म ठीक है ठीक ठीक है, आ गई आ गई बात आ गई। जावेद भाई क्या कह रहे थे आप, जल्दी से बताइए।
देखिए, ये फ्री की कोई व्यवस्था नहीं है। तमाम लोकतांत्रिक देश हैं जहां वोटर्स को पेंशन तक मिलती है।
हम्म
अगर हम रोजगार नहीं सरकार दे पा रही है, उसके पास संसाधन का अभाव है, तो उसके शिक्षा, स्वास्थ्य और रोटी की व्यवस्था कौन करेगा?
हम्म
कौन करेगा ये सवाल है। क्या अपने लोगों को भूखों मरने के लिए सड़क पर छोड़ दिया जाए?
हम्म
समाजवादी पार्टी ने जो संकल्प व्यक्त किया है वो निश्चित रूप से है कि हम रोजगार सृजन की दिशा में भी बढ़ेंगे, लोगों को राहत भी देने का काम करेंगे, वो समाज का कोई भी तबका हो बिना भेदभाव के।
हम्म हम्म हम्म
कन्या विद्याधन योजना क्या खराब योजना थी? बेटियों के पढ़ने के लिए, उनके हौसले को बढ़ाने के लिए।
हम्म
क्या वृद्धावस्था पेंशन जो है, जो लोग जो है कुछ कर नहीं सकते, श्रम उनके सीमा के बाहर जा चुका है, उनको पेंशन देना क्या कोई पाप है क्या?
हम्म हम्म
अगर लोग समाज को सीमित और संकुचित कर देना चाहते हैं, क्या ये सारा धन जो लोग जो लोग उद्योगपति हैं या जो व्यवसायी हैं, क्या सारा धन उनका है?
हम्म हम्म
हमारी जो मान्यताएं हैं, जो परंपराएं हैं, उनको भी तो हमें देखना होगा कि समाज के एक बड़े वर्ग को आप जो है भूखा तड़पता हुआ देख देखना चाहें।
हम्म ठीक है।
समाजवादी पार्टी की पिछली सरकार ने भी दवा और पढ़ाई को मुफ्त करने का प्रयास किया था।
अच्छा, ये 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 दिवाकर जी दिवाकर जी से अभी रोजगार की बात हो रही थी तो ये आजम खान वन पे चले गए थे कुछ।
अरे तो ये अपना रोजगार देख ले कि बारह लाख में जमीन खरीदते हैं, दस मिनट बाद अट्ठारह करोड़ में खरीद लेते हैं। इनको तो भारत की परंपराओं का भी ज्ञान नहीं है कि दक्षिणा को चंदा बताने लगे और वसूली करने लगे।
हाँ।
ये वो लोग हैं जिनको कुछ पता ही नहीं है, न समाज का ज्ञान है, न देश की परंपराओं का भान है, न उत्तर प्रदेश के अभिमान और उत्तर प्रदेश के गौरव और जनता के सम्मान की जिनको चिंता नहीं है, जिनको सिर्फ और सिर्फ अपने पूंजीपति मित्रों के लिए, अपने दल के लिए पैसा इकट्ठा करना है।
हम्म हम्म हम्म
कोई इनसे पूछे कि आपके पूरे देश के अंदर पाँच सौ कार्यालय कहाँ से बन गए जिनका आपने कोई हिसाब नहीं दिया,
हम्म
अरे आपके कब्रिस्तान के
हम्म
कितना चंदा आ गया, किस तरीके से आप व्यवस्थाएं कर रहे हैं।
बाउंड्री कहाँ से बन गए?
चार सौ कार्यालय आपके निर्माणाधीन है पूरे देश के अंदर, कहाँ से आप इतना भारी कैंपेन चला रहे हैं?
कब्रिस्तान की बाउंड्री आपके कहाँ से बन गए, इसका जवाब है आपके पास?
ये पैसा किसका है? जब प्रधानमंत्री, वर्तमान प्रधानमंत्री मोदी जी मुख्यमंत्री थे गुजरात के, तो दो हज़ार तेरह में वो लकड़ी का लाल किला गुजरात के अहमदाबाद में किस
विश्व की सबसे बड़ी पार्टी है, विश्व की सबसे बड़ी पार्टी है, नोट करिए। आप जैसे नहीं,
विश्व की सबसे झूठी
पूंजीपति ने बनाया
सैफई में नाच होता
पार्टी भी
था और
है,
है,
आज वो
यह सरकार काम
विश्व
पूंजीपति किस
करती है।
की सबसे झूठी पार्टी भी है, ये भी याद करिए।
तरीके से लगातार धन कमा रहा है और सारे देश के राष्ट्रीय संसाधन
सैफई में नाच गाना नहीं होता है, सात करोड़ के रथ पे
विश्व की सबसे
उन
जन्मदिन नहीं मनाया जाता है,
बड़ी धोखेबाज पार्टी है, ये भी याद करिए।
लोगों के नाम किए जा रहे हैं।
इंग्लैंड से बग्गी नहीं मनाई जाती है, ये सब नोट करिए आप।
अरे बताओ, कुशीनगर के एयरपोर्ट के बाद का जब
नहीं, विमान खरीद सकते हैं।
राफेल हम खरीदते हैं,
विज्ञापन देते हो तो चीन के
नहीं, आप लोग
ऑप्टिकल फाइबर बिछाते हैं।
संघाई का एयरपोर्ट दिखाते हो, पुले ओवर ब्रिज आप बंगाल के अपने विज्ञापन में छापते हो, सड़कें अमेरिका की आप अपने विज्ञापन में छापते हो।
व्यक्तिगत व्यक्तिगत रूप से विमान खरीदते हैं, उसकी बात करिए। अगर आप किसी पे आक्रमण कर रहे हैं तो अपना भी लेके चलिए उसके साथ।
आपको कुछ पता ही नहीं है।
पूर्वांचल देख लीजिए, उदाहरण है।
अगर उत्तर प्रदेश में विकास हो गया तो प्रधानमंत्री के संसदीय क्षेत्र
मेडिकल कॉलेज देख लीजिए, हर जिले में स्थापित हो गया। आप क्या कर रहे थे? केवल
हाँ,
में निर्माणाधीन
सैफई,
मेडिकल कॉलेज को प्राइवेट कर दिया, सरकारी
पुल कैसे गिरा? उत्तर
ठीक है ठीक है, प्लीज
उनका
प्रदेश
प्लीज
मेडिकल कॉलेज को
सैफई
मेडिकल
प्लीज प्लीज प्लीज,
प्राइवेट कर दिया।
सप्लाई
ठीक है
आपका नाच गाना खनन तक रह गया, घर की
कॉरपोरेशन ने हृदय
ठीक है ठीक है
भर्तियां रह गई,
रोगियों के लिए नकली दवाएं
ठीक है जावेद भाई,
कोई बचा नहीं जिसको मंत्री पद आपने परिवार में न दे दिया हो।
कैसे खरीदी? जी एच एफ एल का घोटाला
ठीक है।
क्या आप बात करेंगे?
कैसे आपके शासनकाल में
यहाँ पे ऐसा
हाँ अनुराग,
हुआ?
कुछ नहीं है, जो दोषी है उसको सजा मिलेगी।
अनुराग मिश्रा के पास चलेंगे। अनुराग क्या कह रहे थे आप?
राजकीय मेडिकल जितने खोले थे उसको इन्होंने स्वशासी कर दिया।
हम्म हम्म
इसके अतिरिक्त मैं आपको बता दूं कि आप चले जाइए, राजकीय कॉलेज जितने थे, बहत्तर नव निर्मित जो राजकीय मेडिकल कॉलेज ये बना रहे थे, जो निर्माणाधीन थे, उसको इन्होंने उसको भी प्राइवेट कर दिया।
हम्म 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 हम्म
आज तक के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ कि जिसमें राजकीय कॉलेजों को राजकीय कॉलेजों को प्राइवेट करने का काम इन्होंने किया है।
हम्म हम्म
तो ये लोग बहुत झूठे लोग हैं।
हम्म हम्म
मैं अपनी बात बता दूं कि सारी राजनीतिक दल मुद्रा की राजनीति कर रहे हैं, केवल एक आम आदमी पार्टी है जो मुद्दों की राजनीति कर रही है और
हम्म हम्म
कैंडिडेट खोजे नहीं मिल रहे हैं।
मुद्दों पर लोगों को भरोसा है।
बेकारी की राजनीति।
हम अगर आएंगे सत्ता में, हम अगर
हाँ, कैंडिडेट के
ये ये दो जवाब आए हैं अनुराग, अनुराग दो जवाब आए हैं।
सत्ता में आएंगे दस,
एक तो दिवाकर सिंह कह रहे हैं कैंडिडेट नहीं मिल रहा है, और सुधा मिश्रा कांग्रेस से कह रही हैं कि आप लोग बेकारी की राजनीति कर रहे हैं, लोगों को बेकारी की आदत हो रही है।
बहुत गलत बात है। पहली बात तो आप देख रहे हैं कि सबसे ज्यादा कैंडिडेट हमने उतारे हैं और
हम्म
उतारे हैं, खोज रहे हैं, पूछ रहे हैं कौन से लड़ोगे भाई, यहाँ तो लाइन लगी हुई है मांगने वालों की टिकट।
योग्य कैंडिडेट उतारे। मैं स्वयं पूर्वांचल विश्वविद्यालय में असिस्टेंट प्रोफेसर हूं और किराए के आदमी नहीं हूं, किराए का आदमी नहीं हूं। पहले दिन से पार्टी का झंडा उठाया, अन्ना जी के आंदोलन से जुड़ा रहा और असिस्टेंट प्रोफेसर हूं पूर्वांचल विश्वविद्यालय में।
और अन्ना जी छोड़ के भाग गए और कहे ऐसे केजरीवाल पैदा ना हो।
मैं पी एच डी हूं और योगी की लाठियां खा करके सड़कों पर लोगों के लिए सेवा की है, तो ये नहीं कर सकते। और दूसरी चीज जो आप कह रहे हैं,
जो भी अपराधी होगा, जो भी कानून हाथ में लेगा, कानून अपना काम करेगी।
हाँ कानून तो आपके पास है, तभी तो कानून आपका काम करेगी,
कानून अपना काम कर रही है, कानून अपना काम
धनंजय सिंह के मामले
तभी आपने सारे
कर रही है।
में कानून काम नहीं
मुकदमे,
कोई कोई
कर पा रहा है,
तभी आपने
वसूली नहीं, कोई
पाटीदार खोजे नहीं मिल
सुनिए,
फिरौती नहीं,
रहा है।
तभी तभी सारे मुकदमे, तभी तभी
कोई माफिया राज नहीं, कोई गुंडागर्दी नहीं। आराम से बेटियां
धनंजय सिंह कौन है?
मुख्यमंत्री जी मुख्यमंत्री जी अपने मुकदमे
आपके पास नहीं सुरक्षित, हमारे पास छोड़ के चले गए
अजय सिपाही
वापस लेते हैं, उप
आप लोग।
कौन है? चुलबुल सिंह,
घर
मुख्यमंत्री जी अपने आपराधिक
ब्रजेश सिंह, कपिल मुनि
की बेटियों को हमारे
मुकदमे वापस लेते हैं।
करवरिया कौन है?
पास ही छोड़ के चले गए, नहीं ले गए अपने
एक सौ चौदह
वो सब भाजपा में
साथ। आप क्या
सबसे
बैठे हैं।
बोलेंगे?
ज्यादा अपराधी भारतीय जनता
आपकी बहू नहीं
इनके अरे सुनो
पार्टी में बैठे हुए
सुरक्षित
तो तुम जल्दी
हैं।
है, चली आई हमारे पास,
बोली, जिसमें बहत्तर
एक सौ चौदह
हमारी सरकार में है,
थे।
एक सौ चौदह
कम से कम
अरे
हम लोग सम्मान
आप
धनंजय सिंह,
दे रहे हैं, जानती है
देखिए आपराधिक
चुलबुल सिंह,
कि सम्मान
रिकॉर्ड,
ब्रजेश सिंह, कपिल मुनि
भाजपा में है, बहू
आपराधिक रिकॉर्ड देखिए,
करवरिया, अजय
बेटियों का सम्मान भाजपा
भारतीय जनता
सिंह,
में है।
पार्टी के एक सौ चौदह विधायकों के ऊपर आपराधिक मुकदमे हैं।
ये सब कौन है? संगीत सोम, सुरेश सिंह राणा और मुख्यमंत्री जी पर खोज।
खुद आपके मुख्यमंत्री जी ने
हत्या के
एक भी
अपने
प्रयास,
अपराध का आरोप
मुकदमे आपराधिक
लूट,
किसी मंत्री पे नहीं है
मुकदमे वापस
दंगा दंगा, सब
जिसपे है उसको
लिए।
मुकदमे वापस लेने का प्रयास
सजा हो गई।
माननीय केशव प्रसाद
किया।
विधायक को जिसपे अपराध लगा उसको सजा हो गई, निकाल
मौर्य जी जो आपके उप
एक सौ चौंतीस
दिया पार्टी ने,
मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने
एक सौ
नहीं लेके चला आप जैसे।
अपने मुकदमे वापस लिए, उन्होंने अपने मुकदमे वापस
भारतीय जनता पार्टी के एक सौ चौंतीस विधायक
ठीक है, प्लीज,
लिए। आप सरकार में
उत्तर प्रदेश में
ठीक है ठीक है ठीक है
बैठ करके
संगीन अपराधों में लिप्त,
ठीक है
सबसे ज्यादा आपराधिक
जिन पर अभियोग।
ठीक है ठीक ठीक है ठीक है अनुराग, ठीक है ठीक है अनुराग मिश्रा,
मुकदमे आपके लोगों पर थे। अरे आंकड़े लेकर के बैठा करिए, पढ़ लिख करके आया करिए, आंकड़े लेकर के
नितिन जी मैं बस एक
मैं
बैठा करिए।
बात बोलना चाहूँ।
आता हूं मैडम आपके पास।
झूठ बात चैनल पे नहीं बोला जाता है।
ठीक है, प्लीज प्लीज प्लीज, हो गया हो गया हो गया। आ, अंबुज अपनी बात पूरी कर लीजिए।
देखिए, जैसा कि आपने कहा अभी भारतीय जनता पार्टी के हमारे वरिष्ठ साथी ने कहा कि वहाँ कूलर ए सी लगे थे, तो हम लोग वहाँ किसानों के बीच में गए हैं, हम लोग, मैं स्वयं गया हूँ वहाँ आंदोलन में।
हम्म हम्म हम्म
अगर कहीं कोई ए सी और जो कूलर लगा लेता है तो क्या वो फंडिंग विदेश से ही होती? क्या ए सी कूलर का क्षमता नहीं है कि कोई व्यक्ति हमें दे दे?
हम्म
अगर हम आंदोलन में बैठे हैं, बहुत से लोग मदद कर देते हैं।
हम्म
हमारे यहाँ अभ्यर्थी बैठे हैं इको इको गार्डन पे, जो उनहत्तर हज़ार भर्ती वाले जो बाईस हज़ार की डिमांड कर रहे हैं, वो लोग बैठे हैं तो उनकी तो बहुत दिक्कत है। रात में हमने कई बार उनकी खाने की व्यवस्था कराई, हमने चादर की व्यवस्था कराई। तो क्या अगर उनको किसी को कोई मदद कर रहा है, कोई हम आंदोलन पे बैठे हैं हमारे किसान भाई, तो वो वो फंडिंग जरूरी है। विदेशी, ये विदेशी विदेशी गद्दार, ये सब क्या, ये ध्रुवीकरण के मामले, क्योंकि आप मुद्दों पे फेल हो गए हैं, मुद्दों पे जनता ने आपको अस्वीकार कर दिया है, मंदिर मस्जिद पे भी अब जनता नहीं जा रही है, तो आप कुल मिला के फिर देसी विदेशी कहीं ना कहीं आप मुद्दों की बात करिए, जैसे आप पहले कर रहे हैं मुद्दों की बात करिए, मुद्दों पे जनता आपको चुनाव में जवाब दे देगी।
हम्म हम्म
हर बात किसान देश विरोधी है, नौजवान देश विरोधी है, प्रत्येक प्रत्येक कहीं कोई आपके साथ नहीं है, कहीं कोई आप, तो फिर अगर आपके साथ होता तो आप ऐसा इल्जाम नहीं लगाते किसान भाइयों पे,
कहीं देश विरोधी ने, किसान हमारे साथ है, जय जवान जय किसान जय विज्ञान, साथ हैं हमारे, कोई इल्जाम नहीं लगाए, किसानों हमने इल्जाम नहीं लगाया है, किसान पे इल्जाम नहीं लगाया हमने।
आप किसान पे आप इल्जाम लगा रहे हैं, आप दूसरे की बहू बेटियों की बात कर रहे हैं, बेटी सुरक्षित नहीं थी, किसकी बेटी सुरक्षित नहीं थी?
आपने पूरी व्यवस्था को ध्वस्त करने कितना सम्मान के किसका
आप बोलने से पहले आप लोग सोचते भी नहीं है क्या बोल रहे हैं। आप लोग सिर्फ बातों में फंसाना चाहते हैं, झूठ के जंजाल में फंसाना चाहते हैं जनता को। मुद्दे पे आप बात करिए ना, मुद्दे पे लड़िए, जनता मुद्दों पे आपको वोट करेगी, जनता जिसको चाहेगी उसको वोट करेगी। मुद्दों की बात हमेशा आप मुद्दों पे भटकते हैं, हमेशा आप लोग भटकते हैं।
आने आने दीजिए, हमारा मैं हमारा मैनिफेस्टो आ रहा है, देखिए क्या क्या करती है सरकार।
मैनिफेस्टो क्या आ रहा है आप लोगों का? पांच साल आप लोग को जनता ने देखा ही है ना कि कितना मैनिफेस्टो का पालन आप लोगों ने किया पांच साल में। कुछ नहीं किया आपने, जितना कहा उतना कुछ भी नहीं किया आप
अरे आप तो
मैनिफेस्टो तो जब
लोगों ने।
आप आप जिनके साथ जो आपके साथ रहे, रावण रहे, कहाँ कहाँ कौन रहे, कौन कौन चले
जब झूठ ही बोलना है कुछ भी मैनिफेस्टो ला दो।
रावण राम वो सब जनता सब तय कर लेगी, जनता सब तय कर लेगी।
गए, जब क्या रहे क्या रहे, आपकी आपकी सीटिंग व्यवस्था क्या थी?
आपकी जमीन खसक चुकी है, दस मार्च को आपको पता चल जाएगा।
आप अपने बारे में आपके रालोद और जो गठबंधन आपका सता हुआ देख लीजिए।
आपकी झूठ पे अब जनता विश्वास नहीं कर रही है। पहले मोदी जी पे झूठ पे विश्वास किया, दो करोड़ नौकरियां देंगे, फिर योगी जी ने कहा सत्तर लाख नौकरियां देंगे। झूठ पे झूठ नौजवान ने देखा, किसानों ने देखा, सबने देख लिया, आंगनबाड़ी की हमारी बहनों ने देखा, उनहत्तर हजार भर्ती वाले जो बैठे उन्होंने देखा, छात्रों ने देखा, सभी ने देख लिया।
सरकार ने नौकरियों का सृजन किया, सरकार ने नौकरियों का सृजन किया, स्वरोजगार उपलब्ध कराया, स्वरोजगार उपलब्ध कराया।
सारे सारे जगह भ्रष्टाचार करके केवल अपने कार्यालय बनाए हैं, तीन तीन तल के कार्यालय हर जिले में
आप बराबर आप लोग झूठ बोलते हैं, झूठ का सहारा लेना बंद करिए और मुद्दों पे आइए।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है।
बनाए हैं
हाँ सुधा जी अपनी बात पूरी कर लीजिए तीस सेकंड में।
और कुछ नहीं किया है।
जी, बस मैं ये बोलना चाहूँगी कि जब भी हम किसी बात को कहते हैं तो कम से कम जब अगर हम स्त्रियों की सुरक्षा की बात कर रहे हैं तो भाषिक रूप से अगर आप कह रहे हैं कि उनकी बेटी अपने घर में सुरक्षित नहीं, बहुत सुरक्षित नहीं है, आपके घर में आ गई, आप ऐसी ऐसी भाषा का प्रयोग कर रहे हैं कि आप सीधे उस जो बेटियां आपके पास आ रही हैं आप उनको ही सीधे उस उस भाषा में कह रहे हैं कि आप अपने घर में सुरक्षित नहीं हो, मेरे घर आ गई हो।
हम्म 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 हम्म
अपने राष्ट्र में अपने घर पे बेटी बहुओं की सुरक्षा की जो बात की जाती है वो हमारी मर्यादा में आता है, संस्कार में आता है।
हम्म
तो कम से कम आप तो नहीं तो मर्यादा और संस्कार, तो इस बात का ध्यान रखा जाए कि विचार और राजनीति अलग चीज़ है और स्त्रियां पुरुष ये जो समाज की हमारी मर्यादाएं होती हैं उसके अनुकूल अगर हम विचार को रखें तो ज़्यादा अच्छा होता है,
चलिए, मेरी बात से कुछ लगा हो, मेरी बात से लगा हो तो मैं उसका वापस ले लेता हूँ। हाँ चलिए चलिए मेरी बात, हाँ।
ठीक है
क्योंकि नीतियां और राजनीति दोनों को लग के भाषिक रूप से हमें उस बात को जरूर ध्यान रखना चाहिए कि हम क्या बोल रहे हैं।
ठीक है, आप सभी मेहमानों का बहुत बहुत धन्यवाद इस डिबेट में जुड़ने के लिए और अपना अपना पक्ष रखने के लिए। तो उत्तर प्रदेश का चुनाव है और चुनाव के तहत जिस तरह से जो वायदे किए जा रहे हैं, जो दावे किए जा रहे हैं, उससे साफ तौर पर यह साबित होता है कि इस बार ये चुनाव कहीं ना कहीं कई सारे मल्टी कॉर्नर्स में हो चुका है। कई सारे जो राजनीतिक दल उत्तर प्रदेश में है, लगभग लड़ाई सबके साथ मजबूती से लड़ी जा रही है और ये नहीं कहा जा सकता कि इस बार सिंगल विंडो रिजल्ट आ जाएगा या सिंगल विंडो से रास्ता बन जाएगा, चुनाव जीत जाएगी कोई पार्टी, ऐसा कुछ नहीं है। इस बार समाजवादी पार्टी से भी बीजेपी का मुकाबला है, समाजवादी पार्टी का कांग्रेस से भी मुकाबला है और कांग्रेस का बसपा और बीजेपी से भी मुकाबला है। तो ये लड़ाई बड़ी दिलचस्प है और मिनट टू मिनट उत्तर प्रदेश की राजनीति में कुछ ना कुछ बदलाव जरूर हो रहा है। फिलहाल आज की डिबेट में इतना ही। मुझे अनुमति, नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प। आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।